नमस्कार विद्यार्थियों, आज हम अध्ययन करेंगे मरीन डिपॉजिट्स के बारे में कि ओशंस के अंतर्गत जो डिपॉजिट्स पाए जाते हैं वो किस प्रकार से पाए जाते हैं। जैसे कि हमें पता है कि जैसा जो धरातल हमारे महाद्वीपों के ऊपर पाया जाता है, वैसा ही जो धरातल जो है वह महासागरों के नीचे भी पाया जाता है। जिस प्रकार से इस पृथ्वी के ऊपर जो स्थलीय भाग है वहाँ पर विभिन्न प्रकार के जीव, विभिन्न प्रकार की वनस्पतियाँ, एक एक विशेष प्रकार का यहाँ पर एक इकोसिस्टम जो है वो तैयार होता है। उसी प्रकार से महासागरों के अंदर भी एक विशेष प्रकार का इकोसिस्टम पाया जाता है। कभी आपने विचार किया है कि जिस प्रकार से हम या हमारे जो विभिन्न प्रकार के वनस्पति या जीव जो इस पृथ्वी पर मर जाता है तो वह किसी न किसी प्रकार से इस धरातल के ऊपर उसके अवशेष देखने को मिलते हैं। जैसे कि कोई अगर चट्टान की भी बात करें तो एक चट्टान टूटने के बाद उसके जो अवशेष है वो उस धरातल पर ही रहते हैं। लेकिन वे सभी निक्षेप जो महासागरों के अंदर पाए जाते हैं तो उसमें हमें क्या-क्या देखने को मिल सकता है। तो जैसे कि हम पता है कि महासागरों के अंदर विभिन्न प्रकार के जो जीव जो पाए जाते हैं तो वो सब जो जीव है वो मरने के बाद उनके जो अवशेष होते हैं वे सभी वनस्पतियां जो नष्ट हो जाती हैं तो उनके अवशेष तथा इसके अलावा भी जो नदियां इस महासागरों के अंदर जो अपना जल उड़ेलती है, जो डिपॉजिट्स यहाँ लाकर जमा करती है, तो वो जो डिपॉजिट्स होते हैं वो किस प्रकार से देखने को मिलते हैं। तो हम इन्हीं डिपॉजिट्स के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं कि जो ट्रांसपोर्टेशन ऑफ मरीन जो सेडिमेंट्स होता है वो किस प्रकार से तय होता है। तो उस डिपॉजिट, अब डिपॉजिट्स जो है या जो सेडिमेंट्स है उसको जमाव करने का जो मुख्य जो योगदान रहता है वो रिवर्स पर रहता है। तो रिवर्स जो स्थलीय भागों पर चल बहती है वो इरोजन करती है, वह इग्नियस रॉक, सेडिमेंट्री रॉक उसको छोटे-छोटे चूर्ण के अंतर्गत छोटे-छोटे टुकड़ों में बांट देती है और फिर उसको बहाते हुए समुद्र के अंदर पहुंचा देती है। तो इस प्रकार से ये जो जमाव होते हैं वो पंक, मृत्तिका, सिल्ट, बजरी के नाम से इस प्रकार से जमा होता है। इसके अलावा विभिन्न प्रकार की जो नहरें हैं या विभिन्न प्रकार के जो ग्लेशियर्स हैं वो भी इस प्रकार के डिपॉजिट्स को पहुंचाते हैं। इसके अलावा हवा के अंतर्गत भी पाए जाने वाले जो इस प्रकार के हैं निक्षेप देखने को मिलते हैं। अब हम बात करते हैं कि ये जो डिपॉजिट्स होते हैं किस प्रकार से पाए जाते हैं। तो वैसे तो हमारे ओशन के अंतर्गत विभिन्न प्रकार के जोन्स पाए जाते हैं और इन जोन्स को अगर हम देखें तो अगर आप डायग्राम के अंतर्गत देख रहे होंगे कि जो सबसे आ, कम गहराई वाला जो जोन होता है उसको नेरिटिक जोन कहते हैं और जो काफ़ी गहराई तक होती है उसे हम बैथिक पेलेजिक या पेलेजिक के नाम से जाना जाता है। तो इस प्रकार से ये अलग जैसे जैसे हम गहराई की ओर जाएंगे तो ये जो डिपॉजिट्स होते हैं वो अलग अलग प्रकार के देखने को मिलते हैं। यानी हम इसको बेसिकली दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं। एक तो स्थलजात निक्षेप होते हैं जिसे हम टेरिजेनियस डिपॉजिट्स कहेंगे, और एक होते हैं गहन सागरीय निक्षेप जिसे हम पेलेजिक निक्षेप कहेंगे। गहन सागरीय का अर्थ होता है, अब टेलेजिक की बात कर लेते हैं पहले कि स्थलजात जो निक्षेप होते हैं वो किस प्रकार के होते हैं। तो स्थलजात का अर्थ होता है, जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हो जो नैरेटिक लिख रखा है, ये आपका स्थलजात निक्षेप के अंतर्गत यहाँ यहाँ पर जो डिपॉजिट्स होते हैं वह आपको बजरी मिल सकता है, रेत मिल सकता है, सिल्ट मिल सकता है, क्ले मिल सकता है, पंख या मड मिल सकते हैं। इसके अलावा ये जो सबसे इंटीरियर काफ़ी गहराई वाला जोन है, इस क्षेत्र के अंतर्गत जो आपको डिपॉजिट मिलेगा उसको हम बेसिकली दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं। एक तो जैविक होंगे जिसे हम ऑर्गेनिक कहेंगे, और एक होगा इनऑर्गेनिक जिसे हम अजैविक कहेंगे। अब जैविक निक्षेप को हम भी दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं। एक तो आपका चूना प्रदान हो जाएगा, एक सिलिका प्रदान हो जाएगा। जैसे जैसे हम स्लाइड्स को आगे बढ़ाएंगे तो वैसे वैसे समझेंगे कि किस प्रकार से जो चूना वाला जो डिपॉजिट्स होता है उसको भी हम दो भागों में डिवाइड करेंगे। एक ग्लोबिजेरिना होगा और एक टेरिपोड होगा। इसी प्रकार से जो सिलिका बेस्ड जो होगा उसको हम डाइटम और रेडियोलोरियन के अंतर्गत डिवाइड करेंगे। इसके ये तो से आपके ऑर्गेनिक, और ऑर्गेनिक के बाद इनऑर्गेनिक की बात करेंगे तो उसको भी हम दो भागों में डिवाइड करेंगे। एक तो होगा रेड क्ले और दूसरा जो आएगा आपके मेट्रोलॉजी की जो डस्ट है उसको हम उसके अंतर्गत डिवाइड करते हैं। तो बढ़ते हैं हम आगे, नेक्स्ट स्लाइड के अंतर्गत देखते हैं। ये जोन्स है जिसके हम आपका लिटोरल जोन है, ये आपका लिटोरल जोन है, ये क्षेत्र यानी यहाँ पर जो डिपॉजिट होता है वो नैरेटिक, इससे काफ़ी गहराई वाला। फिर उसके बाद पेलेजिक जो रहेगा वो पूरा का पूरा क्षेत्र जो रहेगा ये पूरा का पूरा पेलेजिक के अंतर्गत आएगा। और बेनेथिक जो जोन है उसके अंतर्गत काफ़ी गहराई वाला, ये जो जोन है काफ़ी गहराई वाला यानी एक किलोमीटर से भी नीचे वाली जो गहराई पर जो जमाव देखने को मिलते हैं उन्हें हम बेनेथिक के नाम से जानेंगे। पेलेजिक जो रहेंगे उसके अंतर्गत आपको इससे अबोव वाली हाइट के अंतर्गत रखा जाएगा। नेक्स्ट हम बढ़ते हैं कि term to know referring to ocean zones. तो ओशन जोन्स के अंतर्गत हम जिस प्रकार से कहा हमने नैरेटिक ऑफ द कोस्ट यानी कोस्ट के पास वाले जो जोन्स होते हैं उसको हम नैरेटिक के नाम से जानते हैं, यानी कोस्टल या कंटिनेंटल जो सेल्फ होता है वहाँ पर इस प्रकार के डिपॉजिट्स देखने को मिलते हैं। जो सेकंड जो है वो है पेलेजिक, वो है ऑफ द सी या इसको मरीन डिपॉजिट्स के नाम से भी जान सकते हैं। ये काफ़ी गहराई वाले डिपॉजिट्स के अंतर्गत जाने जाता है। फिर हम सोर्स ऑफ सेडिमेंट्स की बात करते हैं कि ये सोर्स कहाँ से आया सेडिमेंट। तो सेडिमेंट्स जो है वो टेरिजेनियस हो सकता है यानी अर्थ के द्वारा प्रोड्यूस हो सकता है, जिसके अंतर्गत आपका बजरी, रेत, सिल्ट, मृतिका, पंख, ये जो है ये आपके टेरिजेनियस यानी अर्थ प्रोड्यूस्ड उसके अंतर्गत रखा जाएगा। बायोजेनियस के अंतर्गत हमने लाइफ प्रोड्यूस यानी विभिन्न प्रकार के जो जीव जो है वो इसके अंतर्गत मर जाते हैं और उसके जो अवशेष जो होते हैं वो जो पीछे उनकी हड्डियाँ जो बचती हैं तो वो जो होता है वो इस प्रकार के बायोजेनियस कहेंगे, हाइड्रोजेनियस कहेंगे जो वाटर प्रोड्यूस होंगे, और कॉस्मोजेनियस जो रहेंगे तो यूनिवर्स से जितने भी कॉस्मिक जो डस्ट है वह डस्ट मिलकर इस प्रकार के डिपॉजिट्स को तय करते हैं। फिर हम कर सकते हैं, सबसे पहले हम टेरिजेनियस की बात करते हैं तो फ्रॉम द लैंड यानी ये जो डिपॉजिट्स होंगे वो लैंड से आते हैं, तो उस डेजर्ट की जो रेत है वह उड़ती हुई यानी कंटिनेंट से सीधी ओशंस के अंतर्गत पहुँच जाती है। टेरिजेनियस के अंतर्गत दूसरा जो सोर्स है वो है वल्कनिक इरप्शन यानी ज्वालामुखी के अंदर से जो धूल या डस्ट या मैग्मा निकलता है वो भी एक डिपॉजिट्स के अंतर्गत देखने को मिलता है। इसी प्रकार से तीसरा जो टेरिजेनियस के अंतर्गत रहेगा यानी स्थलजात जो निक्षेप रहेंगे उसमें आपका जो सोर्स रहेगा वो रहेगा river sediments transported on to continental shelf, यानी कॉन्टिनेंटल शेल्फ से होते हुए जिस प्रकार से ओशियंस के अंतर्गत ये डिपॉजिट होती है। नेक्स्ट यानी टर्बिडिटी करंट्स जो होती हैं यानी avalanche of the muddy oceans, water made heavy by the terrigenous sediment, they flow down and continental slope and submarine canyons formatting continental lies sorted by size of sediment, gravel, sand, silt and clay। यानी कई प्रकार के ऐसे जो डिपॉजिट्स होते हैं उनको हम इस प्रकार से मिलता है देख सकते हैं। यानी ग्रेवल्स जो होते हैं काफ़ी बड़े होते हैं, सैंड का डायमीटर छोटा होता है, सिल्ट उससे भी छोटा होता है और क्ले जो रहता है वो टेलकम पाउडर के अकॉर्डिंगली आपके इस प्रकार से, यानी ये जो साइड है उस साइज के आधार पर अगर हम कहेंगे कि सबसे बड़ा जो साइज जो रहता है सेडिमेंट्स का, उसमें सबसे बड़े जो होते हैं वो बॉर्डर कहता है, जिसे गोलाश्म कहा जाता है। तो अगर उसका डायमीटर देखें, उसका व्यास देखें तो 256 mm जो होता है उसको हम बोल्डर या गोलाश्म कहते हैं। इसी प्रकार से बोल्डर्स, बोल्डर्स से जो छोटा रहेगा उसको कॉबल कहेंगे, कॉबल से जो छोटा रहेंगे उसको पेबल्स कहेंगे, पेबल्स को हम कंकड़ कहते हैं। कंकड़्स के बाद जो रहता है वो आपका ग्रेवल्स रहेगा, ग्रेवल्स के बाद सैंड रहेगा, सैंड उसके बाद सिल्ट रहेगा, उसके बाद क्ले रहेगा। यानी सबसे जो महीन जो डिपॉजिट रहता है वो आपके क्ले का रहता है। तो इस प्रकार से बड़े से छोटे रूप में हम इस प्रकार का डिपॉजिट देख सकते हैं। ये आपके डिपॉजिट्स हैं, यानी जो सबमरीन्स कैनियंस जो रहते हैं, यानी मरीन के अंदर विभिन्न प्रकार के जो कैनियंस होते हैं उनका जो इरोजन होता है और उससे जो डिपॉजिट्स तैयार होते हैं, तो ये डीप सी के अंतर्गत, यानी हमने जिस प्रकार से नदी द्वारा निर्मित स्थलाकृतियाँ को पढ़ा था तो उसके अंतर्गत हमने इसी प्रकार के फैंस को पढ़ा था जिसको हम जलोढ़ पंख कहा करते थे। तो जलोढ़ पंख जो होते हैं वो सबमरीन कैनियंस के आगे भी आपको इस प्रकार के देखने को मिलते हैं। तो उसमें इसी प्रकार के ग्रेडेड बेडिंग टाइप इस प्रकार के स्ट्रक्चर्स देखने को मिलते हैं। काफ़ी बड़े-बड़े पहले होते हैं, उसके बाद महीन महीन वाले आगे देखने को मिलते हैं। तो बड़े-बड़े कंकर यहाँ आपको यहाँ देखने को मिलेंगे, उसके बाद छोटे-छोटे आपको कंकर देखने को मिलते हैं। तो इस प्रकार के भी डिपॉजिट्स आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। अब अब बात करते हैं हम पेलेजिक सेडिमेंट्स की। तो sediments that come from open oceans, यानी ऐसे अवसाद जो खुले महासागरों से प्राप्त होता है, नॉट फ्रॉम लैंड, यानी इनका लैंड से कोई लेना देना नहीं है। ये जो डिपॉजिट्स होते हैं वो अंडर वाटर के अंतर्गत पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के स्ट्रक्चर से ही उस प्रकार के सेडिमेंट्स देखने को मिलते हैं। तो form in deep sea far from land, यानी इस प्रकार के जो निक्षेप होता है वो काफ़ी गहराई पर समुद्र के अंतर्गत मिलता है और जो लैंड सरफेस होता है या कंटिनेंट्स होता है उससे काफ़ी दूर इस प्रकार के निक्षेप देखने को मिलते हैं। तो जिस प्रकार से अटलांटिक ओशियंस के अंतर्गत इस प्रकार के जो डिपॉजिट्स होते हैं वो 3000 फीट यानी लगभग 3 किलोमीटर आ, मोटे तक आपको देखने को मिलते हैं। पैसिफिक देखने को मिलते हैं, मैंने यहाँ पर मीटर बता दिया आपको। तो 3000 फीट थिकनेस वाले यहाँ पर आपको डिपॉजिट्स देखने को मिल सकते हैं। ये जो डिपॉजिट्स रहते हैं ये आपके ओपन ओशन वाटर के अंतर्गत देखने को मिलेंगे और डीप सी जो यानी काफ़ी गहराई वाले समुद्र के अंतर्गत देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट बढ़ते हैं पेलेजिक सेडिमेंट्स के अंतर्गत एक शब्द आपको और मिलेगा ऊज। ऊज क्या होता है? तो फाइन मड्स, मड्स यानी काफ़ी छोटा, जिसके अंतर्गत आपका लेस देन आपका थर्टी परसेंट जो बायोलॉजिकल जो मटेरियल्स देखने को मिलते हैं, यानी पीसीज ऑफ लिविंग थिंग्स जो रहती है, यानी जो जीव आ, सागर के अंदर देखने को मिलते हैं, तो सागरीय जीवों के जो छोटे छोटे पीस जो अवशेष होता है वो मिलकर आपको इस प्रकार के मटेरियल देखने को मिलते हैं। क्ले क्या होता है? तो फाइन डस्ट यानी काफ़ी महीन धूल होती है, साइज पार्टिकल्स कंटेनिंग आपका thirty percent biological materials, besides its clay contain pieces of living things, यानी इसके अंतर्गत आपको क्ले मिलेंगे, कुछ बायोलॉजिकल मटेरियल्स मिलेंगे और ये सब मिलकर मरीन स्नो मिलेगा, uh, आपके कैल्केशियस मटेरियल्स आपको देखने को मिलेंगे, कुछ माइक्रोमेटेरोइड्स आपको देखने को मिलेंगे और कुछ वल्केनिक डस्ट मिलकर इस प्रकार की क्ले का निर्माण करता है। ये विभिन्न प्रकार के जो सेडिमेंट्स हैं वो ओशंस के अंतर्गत देखने को मिलते हैं।